हाँ प्यारे बच्चों, चलिए हम लोग अगली क्लास में आ जाते हैं। कैसे हैं आप लोग? अच्छे ही होंगे, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के कुछ समझ में तो आता ही होगा। ठीक है बच्चों, चलिए अगले क्लास में हम लोग फिर पढ़ते हैं वही अपना चैप्टर रोमन लीजन की युद्ध कला एवं सैन्य संगठन का शेष भाग। ठीक है, हम लोग जहाँ तक पढ़ चुके हैं अब हम लोग उसके आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग सामरिक फैलाव। इसके पहले हम लोग पढ़ चुके हैं। ठीक है बच्चों, आप लोग पढ़ चुके हैं, आप लोगों को याद होगा, उसके पहले के भाग में हम लोग पढ़ चुके हैं। देखिए संपूर्ण रोमन लीजन जैसे हमने आपको पढ़ाया है, सबसे छोटी इकाई मैनिपल या कंपनी, उससे बड़ी इकाई कोहार्ट, उस सबसे बड़ी इकाई रोमन लीजन। ठीक है बच्चों, तो इसमें जो सैनिक खड़े होते हैं वो कोहार्ट के अंतर्गत खड़े होते हैं। ठीक है, ये कितने कोहार्ट में खड़े हो जाते हैं? संपूर्ण लीजन छः कोहार्ट में बंटकर खड़ी हो जाती है। चलिए पहले हम आप लोगों को कोहार्ट दिखाते हैं कि कोहार्ट के बारे में, कोहार्ट में सैनिक किस प्रकार खड़े होते हैं। तो ये है कोहार्ट। ठीक है, ये है बच्चों कोहार्ट। इसमें जो सैनिक खड़े होते हैं बेलाइट्स, जो प्रथम पंक्ति के सैनिक होते हैं, आपको हमने बताया है सबसे कम आयु के सैनिक होते हैं, सबसे कम आयु के। ठीक है, दूसरी पंक्ति के जो सैनिक होते हैं वो होते हैं हफ्ताती, जो कि बेलाइट से अधिक आयु के होते हैं। ये बेलाइट सैनिक होते हैं सत्रह से पच्चीस, हफ्ताती होते हैं पच्चीस से तीस वर्ष। उसके बाद तीसरी पंक्ति के जो सैनिक होते हैं वो होते हैं प्रिंसिपाइज, ये होते हैं तीस से चालीस वर्ष। अंतिम पंक्ति के जो सैनिक होते हैं वो होते हैं ट्रायरी, ये चौथी पंक्ति या अंतिम कह सकते हैं इसको। ये जो है होते हैं चालीस से पैंतालीस वर्ष। और इन्हीं ट्रायरी को जो है आरक्षित, आरक्षित भी कहा जाता है। ठीक है बच्चों, इन्हीं ट्रायरी सैनिकों को आरक्षित भी कहा जाता है। चलिए अब इसको हम देखिए, इसको हम दिखा देते हैं एक बार फिर से आपको। ये देखिए रोमन लीजन की सैन्य रचना जो कि अभी पढ़े हैं, छः कोहार्ट में लगाया जाता है। अब देखिए एक कोहार्ट ये हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया, ये पांचवा हो गया, ये अंतिम छठवां हो गया। तीसरा छः कोहार्ट में खड़े किए जाते हैं। देखिए कोहार्ट जो इसके पहले आप लोग देख चुके हैं, इसी का जो है ये विस्तृत रूप है, छह रूपों में, छह भागों में। ठीक है बच्चों, चलिए हम लोग फिर से पढ़ते हैं। यहाँ आ जाते हैं, देखिए छः को हार्ट में खड़ा किया जाता है। आयु के अनुसार सैनिक चार वर्गों में विभाजित होते हैं, इसको हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। जो क्रमशः खड़े हो जाते हैं, सबसे आगे प्रथम पंक्ति में बेलाइट्स, क्रमशः पीछे द्वितीय पंक्ति में हफ्ताती, तृतीय पंक्ति में प्रिंसिपाइज, सबसे पीछे ट्रायरी, इन्हें आरक्षित सेना भी कहा जाता है। ऐसा आप लोगों से प्रश्न में पूछा जाता है कभी-कभी कि लीजन के आरक्षित सैनिकों को क्या कहा जाता है, या कभी ऐसे ही पूछा जाता है बेलाइट सैनिकों की आयु कितनी होती है, हफ्ताती सैनिकों की आयु कितनी होती है, हफ्ताती सैनिकों का मुख्य हथियार क्या होता है। ठीक है बच्चों, या ये भी पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि इनके रोमन लीजन में सैनिकों के बीच की दूरी क्या होती है। तो ध्यान दीजिए, प्रत्येक सैनिक के बीच की जो दूरी होती है वो होती है पाँच फीट। ठीक है, और बाजुओं की रक्षा के लिए इनमें घुड़सवार सेना को लगाया जाता है। ठीक है बच्चों, देखिए इसी तरह हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये कोहार्ट हो गया, ठीक, इसको हम बता चुके हैं। ये हो गई रोमन लीजन। उसी प्रकार जैसे हमने अभी आपको समझाया, सबसे आगे बेलाइट्स, दूसरी पंक्ति में हफ्ताती, तीसरी पंक्ति में प्रिंसिपाई, चौथी पंक्ति में ट्रायरी। ये छः छः कोहार्ट में लगे हुए हैं। संपूर्ण लीजन की सैन्य रचना यही है। और हाँ, जैसे हमने बताया अभी आपको कि वो क्या बोलते हैं, बाजुओं की रक्षा के लिए घुड़सवार सैनिक। अगर बाजुओं की रक्षा की अगर आवश्यकता हुई, बाजुओं की रक्षा का मतलब दाएं और बाएं, ठीक है बच्चों, दाएं और बाएं। अगर दाएं बाएं अगर आवश्यकता पड़ी तो बाजुओं पर जो है घुड़सवार सैनिकों को भी लगाया जाता है। दाएं बाजू बाएं बाजू पर ये यहाँ लगा दिया गया, ये हो गए, यहाँ घुड़सवार लगा दिए गए और यहाँ पर लगा दिए गए। और जो तीन सौ घुड़सवार सैनिक होते हैं यहीं पर लगा दिए जाते हैं बच्चों। घुड़ यही है घुड़सवार, ठीक है। घोड़े यहाँ पर भी घुड़सवार यहाँ पर लगा दिया जाता है। ठीक है बच्चों, बाजुओं की रक्षा के लिए, ताकि दाएं और बाएं पे आक्रमण न होने पाए। चलिए हम लोग आगे पढ़ते हैं।
युद्ध कला या समरतंत्र, रोमन लीजन की युद्ध कला जैसे हमने पढ़ाया था आप लोगों को, समरतंत्र, सामरिकी या अस्त्रातिची, वही है युद्ध कला या समरतंत्र। अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे रोमन लीजन की युद्ध कला क्या थी, किस प्रकार रोमन लीजन के सैनिक युद्ध करते थे। चलिए इसमें देखिए, सबसे पहले जो होते हैं, सबसे आगे के जो सैनिक होते हैं वो होते हैं बेलाइट्स। बेलाइट्स सैनिक होते हैं सबसे आगे। ये क्या करते हैं, इनके पास हमने बताया है सात छोटे-छोटे भाले होते हैं। आप लोग पहले आप लोग सुने होंगे पिछले वाले वीडियो में, तो आप लोग बेटा ये समझ में आएगा। इनके पास जो सात छोटे भाले होते हैं, तो साते छोटे भालों को ये शत्रु पर फेंकते हुए आगे बढ़ते हैं तथा शत्रु के नज़दीक पहुंच, पहुंच पहुंचने के पहले ही ये अपने भालों को फेंक चुके होते हैं, फेंक दिए होते हैं। और जब नज़दीक पहुंच जाते हैं बिल्कुल मुठभेड़ की स्थिति में, तो तलवार एवं ढाल से जो है शत्रु का मुकाबला करते हैं। ठीक है, शत्रु का ढाल, शत्रु का तलवार से मुकाबला करते हैं। उसके कुछ समय बाद जब आक्रमण करते हैं तो पूरी ताकत से ये लड़ते हैं। कम आयु के सैनिक होते हैं, नौजवान सैनिक होते हैं, यंग सैनिक होते हैं, या यूँ कहिए किशोर सैनिक होते हैं। तो ये जो है अपनी क्षमता से जो है ये आक्रमण करते हैं और कुछ समय में, कुछ समय बाद जब लगता है कि अब हमारे जो है ये बेलाइट सैनिक थक गए होंगे, तो हफ्ताती जो दूसरी पंक्ति के सैनिक होते हैं, हफ्ताती सैनिक, इनका आक्रमण होता है। ठीक है, जब हफ्ताती सैनिकों का आक्रमण होता है और ये मुकाबले पर शत्रु का मुकाबला करने लगते हैं, तो बेलाइट्स जो होते हैं ये वापस लौटकर अपनी सेना के सबसे पीछे खड़े हो जाते हैं। सबसे पीछे ट्रायरी होते हैं, तो ट्रायरी के पीछे ये खड़े हो जाते हैं। ठीक है बच्चों, आगे देखिए, जब हफ्ताती सैनिक थक जाते हैं तो उसके बाद तीसरी पंक्ति के जो प्रिंसिपाइज सैनिक होते हैं, तीसरी पंक्ति के, तीसरी पंक्ति के जो प्रिंसिपाइज सैनिक होते हैं वो आक्रमण करते हैं। जब प्रिंसिपाइज सैनिक आक्रमण के लिए मुकाबले को थाम लेते हैं तो जो हफ्ताती सैनिक जो लड़ रहे होते हैं वो जो है वापस आकर सबसे पीछे जहां बेलाइट सैनिक खड़े होते थे, खड़े हो चुके हैं, उन्हीं बेलाइट सैनिकों के पीछे आकर वे खड़े हो गए। अब प्रिंसिपाइज सैनिक वहां पर लड़ रहे हैं। अगर युद्ध का निर्णय होता है तो ठीक है, अगर प्रिंसिपाइज सैनिक आक्रमण कर रहे हैं, आक्रमण क्या लड़ रहे हैं वहाँ पर, अगर युद्ध का निर्णय नहीं हुआ और ये संभावना होती है कि अब हमारे प्रिंसिपाइज भी थक चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में अंतिम में जो आक्रमण होता है वो आरक्षित सेना ट्रायरी का होता है, जो हमारी चौथी पंक्ति पे होते हैं। ठीक है, जब ट्रायरी वहाँ पर मुकाबला थाम, मुकाबला संभाल लेते हैं, मोर्चे को संभाल लेते हैं, तो प्रिंसिपाइज सैनिक धीरे से आकर जो है जहाँ बेलाइट्स सैनिक खड़े हैं उन्हीं के पीछे ये खड़े हो जाते हैं। प्रिंसिपाइज सैनिक वो हफ्ताती के पीछे, बेलाइट्स के पीछे हफ्ताती खड़े हैं, तो हफ्ताती के पीछे जो है प्रिंसिपाइज भी खड़े हो जाते हैं। ठीक है, अगर इतना होने पर भी अगर युद्ध का निर्णय नहीं हो पाता, मान लीजिए अंतिम आक्रमण जो है ट्रायरी सैनिकों का हुआ है, अगर इसके बाद भी अगर निर्णय नहीं हो पाता तो पुनः बेलाइट सैनिक जो है आक्रमण करते हैं। तो बेलाइट्स आक्रमण किए, फिर उसके बाद फिर हफ्ताती किए, फिर प्रिंसिपाइज किए, फिर ट्रायरी किए। अगर निर्णय नहीं हुआ फिर भी तो फिर से बेलाइट्स आक्रमण किए। ऐसे क्रम से ये आगे पीछे आकर खड़े होते रहते हैं, आक्रमण करते रहते हैं, तो ऐसे में इनके जो है थकावट नहीं लगती। जब थकावट ना लगने के कारण ये सैनिक हर समय तरोताज़ा बने रहते हैं और ये अपने समय की एक अजेय सेना होती थी। और यह जो है युद्ध का निर्णय जो है जब तक ना हो जाए तब तक ये प्रक्रम चलता रहता था। इसे कहा जाता है फतरंजी, फतरंजी चाल, या फिर इसे ही कहा जाता है चक्रीय। ठीक है बच्चों, ये फतरंजी या चक्रीय प्रक्रम कहलाता है, फतरंजी या चक्रीय यही कहा जाता है। जैसे कभी कभी पूछा जाता है प्रश्न में कि रोमन लीजन की प्रक्रिया किस रोमन लीजन की युद्ध कला किस प्रकार की होती है, तो कभी उसमें दे दिया गया फतरंजी चाल और भी कई विकल्प दे दिए, तो समझ लीजिए कि फतरंज की तरह होता है जो एक चक्र के चक्र के आधार पर चलता रहता है क्रमशः। जैसे पहले बेलाइट, फिर हफ्ताती, फिर प्रिंसिपाइल, फिर ट्रायरी, ऐसे क्रम से आक्रमण होता रहता है और बार बार होता रहता है जब तक कि विजय ना मिल जाए। ठीक है बच्चों, चलिए एक बार हम आपको यही चीज़ें जो है चित्र पर समझा देते हैं। ठीक है, चलिए आ जाते हैं हम लोग चित्र पर। ये चित्र, इस चित्र में क्या बेटा, इसमें तो जगह कम है, हम आपको जो है समझा देते हैं इस वाले चित्र में, बेलाइट्स में। देखिए सबसे पहला आक्रमण होता है, पहले देख लीजिए, एक पंक्ति, दो पंक्ति, तीन पंक्ति और चार पंक्ति। पहली पंक्ति में बेलाइट्स, जो सबसे पहले जो आक्रमण होता है अपने सात भालों को फेंकते हुए आगे बढ़ते हैं, तो पहला आक्रमण जो होता है वो बेलाइट्स का होता है। तो ये सत्र में मुकाबला कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, जब शत्रु के मुकाबला कर रहे हैं, ऐसी स्थिति में जब संभवतः ये थक जाते हैं, ऐसा लगने लगता है कि अब बेलाइट सैनिक हमारे थक चुके हैं, तो दूसरी पंक्ति के सैनिकों का आक्रमण यहाँ से शत्रु पर होता है। जब हफ्ताती सैनिकों का आक्रमण होता है तो बेलाइट सैनिक जो होते हैं ये आकर घूमकर यहाँ पीछे खड़े होंगे, ठीक है, इसके पीछे। लेकिन हम आपको यहाँ दिखा देते हैं क्योंकि वजह जगह कम है। चलिए यहाँ हम लगा दिए बेलाइट्स को, ये हमारे बेलाइट्स खड़े हो गए। अब हफ्ताती सैनिक हमारे जो है वहाँ पर मुकाबला कर रहे हैं। अब थोड़ी देर बाद जब संभवतः ये होता है कि हफ्ताती सैनिक भी हमारे थक चुके होंगे, एक समय होता है निश्चित समय बाद तीसरी पंक्ति के प्रिंसिपाइज सैनिकों का आक्रमण होता है। जब प्रिंसिपाइज सैनिकों का आक्रमण होता है और ये मुकाबला संभाल लेते हैं, मोर्चा संभाल लेते हैं, तो ये जो हफ्ताती सैनिक होते हैं ये घूम कर आते हैं और बेलाइट्स के पीछे खड़े हो जाते हैं। ऐसे ही देखिए बच्चों, देख लीजिए ध्यान से, ये हो गए हफ्ताती सैनिक। अब प्रिंसिपाइज वहाँ पर लड़ रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, प्रिंसिपाइज सैनिक हमारे वहाँ पर लड़ रहे हैं। और प्रिंसिपाइज सैनिक जो है, जब ये संभावना लगती है कि अब प्रिंसिपाइज सैनिक हमारे थक चुके हैं, तो ये चौथी पंक्ति के ट्रायरी सैनिकों का आक्रमण वहाँ पर होता है। जब ये मुकाबला संभाल लेते हैं तो हमारे प्रिंसिपाइज जो सैनिक होते हैं ये आकर जो है हफ्ताती के पीछे खड़े हो जाते हैं। तो ये भी इधर जो है खड़े हो गए, देख लीजिए, ऐसे ये खड़े हो गए ना, ठीक है, ऐसे समझ लीजिए। ये तीसरी पंक्ति है, ये पहली हो गई, उसी तरह ये दूसरी हो गई, ये तीसरी हो गई। अब देखिए ट्रायरी वहाँ पर लड़ रहे हैं, ठीक है। <clears throat> अगर इतने पर भी युद्ध का निर्णय नहीं होता तो फिर से हमारे बेलाइट सैनिक ये आक्रमण करेंगे, फिर से आक्रमण करेंगे, फिर वही प्रक्रिया, बेलाइट सैनिक आक्रमण करेंगे, फिर कुछ समय बाद हफ्ताती आक्रमण करेंगे। लेकिन हाँ, जब बेलाइट सैनिक वहाँ आक्रमण करेंगे तो ये ट्रायरी सैनिक जो है आकर यहाँ पर पीछे फिर से खड़े हो जाएंगे। इतना ध्यान दीजिएगा, जो सबके लिए है तो इनके लिए भी है, ठीक है बच्चों। जब बेलाइट आक्रमण किए, पहला आक्रमण, फिर से वो आकर पीछे खड़े हुए, फिर हफ्ताती आक्रमण किए, हफ्ताती आक्रमण किए तो बेलाइट पीछे खड़े हुए। अब हफ्ताती आक्रमण के बाद जब प्रिंसिपाइज आक्रमण किए तो फिर से जो है हफ्ताती आकर उनके पीछे खड़े। तो ये चक्रीय प्रक्रिया तब तक चलती रहती है क्रमशः जब तक युद्ध का निर्णय ना हो जाए। ठीक है बच्चों, हमारे विचार से समझ में आ गया होगा, एक बार में नहीं आया होगा, आप कई बार आप लोग सुनिए, जो समझ में ना आए आप लोग हमें कमेंट करिए, पूछिए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
युद्ध कला या समरतंत्र, इसको हम लोग पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। लीजन पतन के कारण, लीजन का पतन क्यों हुआ? अब देखिए, किसी चीज़ का पतन जो होता है उनके निर्माताओं के जाने के बाद ही होता है। ऐसी स्थिति में जैसे यूनानी फ्लैंक्स का पतन सिकंदर के जाने के बाद ही हुआ। ऐसे में रोमन लीजन के जो निर्माता थे, रोम के सम्राट थे, उनके जो इनके लीजन के जो निर्माता थे, उनके उत्तराधिकारियों के आने के बाद ही ये प्रारंभ हुआ। बाकी लीजन में युद्ध कर, युद्ध कला इतनी अच्छी थी, युद्ध कला इनकी इतनी अच्छी थी कि संभवतः इनको पराजित करना संभव नहीं होता था, क्योंकि इनके सैनिक जो है एक निश्चित समय के बाद इन्हें छुट्टी दे दी जाती थी। तो इसलिए ये जो है सैनिक इन थकान का अनुभव नहीं करते थे और ये तरोताज़ा बने रहते थे। लेकिन वही है कि सबका दिन एक समान नहीं होता, आज किसी का उत्थान है तो कल पतन भी होना निश्चित है। जैसे हम लोग बहुत अमीर हो जाते हैं तो लापरवाही आ जाती है। जो व्यक्ति गरीब होता है वो जो है मेहनत करता है और मेहनत करके अपने आप को चरम तक पहुंचाता है। लेकिन उसी मेहनती व्यक्ति ने अगर जो है चरम हासिल कर लिया या बहुत ज़्यादा धन दौलत हासिल कर लिया तो आने वाली उसी की संतानें उसकी बनाई गई संपत्ति को बेचकर खाना शुरू कर देती हैं। सब लोग जानते हैं। चलो बच्चों, अब इधर आ जाते हैं हम लोग। एक लंबी अवधि तक जब शांति बनी रही, रोमन साम्राज्य अजेय रहा, तो उसके उत्तराधिकारियों में और रोमवासियों में जो देश प्रेम का जो जज्बा था, जो उनकी ताकत थी, उनमें अगर विलासिता और निष्क्रियता आ गई, और ये समझ लीजिए बच्चों कि अगर विलासिता किसी चीज़ में आ गई, विलासी हो गए, ऐशो आराम पसंद हो गए, तो समझ लीजिए कि आपकी ताकत धीरे धीरे समाप्त होने वाली है या आपका पतन होने वाला है। इसलिए विलासिता जो है सबसे ख़तरनाक चीज़ है अपने विकास के मार्ग में, विनाश होना शुरू हो जाता है। यही स्थिति रही रोमन साम्राज्य की। ठीक है, अब दूसरे में रोमन साम्राज्य का जो विस्तार था ये इतना बड़ा हो गया था, क्योंकि इनके पास इतनी ऐसी फौज थी जो अजेय थी, किसी से हारने की उसमें जो है वो ही नहीं थी, हारना उसने सीखा ही नहीं था। आपको हमने जैसे बताया कि युद्ध लड़ने की प्रक्रिया जो थी, सैनिक हमेशा तरोताज़ा बने रहते थे, थकाई उनको कम लगती थी क्योंकि एक निश्चित समय के बाद उनको छुट्टी मिल जाती थी। तो ऐसे में जो है जो रोमन साम्राज्य का विस्तार था तो बहुत बड़ा हो गया, यूरोप और भूमध्य सागर तक। ठीक है, जब बड़ा हो गया तो इनके जो है सम्राटों ने अनेक किलों का निर्माण कराया। किलों में क्या होता है कि किलों को सुरक्षा की जाती है। तो जब ये लोग जो है आक्रामक, जहाँ इन लोगों की आक्रामक प्रक्रिया थी, जहाँ आक्रमण जो है करके युद्ध को जीतते थे, तहाँ ये लोग किलों में छुप कर युद्ध करने लगे। तो जिसके कारण क्या हुआ, इनको पराजय मिलने लगी। आक्रामक समरतंत्र इन्होंने त्याग दिया और रक्षात्मक समरतंत्र का प्रयोग करने लगे।
तो ऐसी स्थिति में उन्हें पराजय मिलने लगी। धीरे धीरे क्या हुआ, एक किला खोए, दूसरा खोए, तीसरा खोए, चौथा खोए, इधर इनकी शक्ति कम होती गई और उनके शत्रुओं की शक्ति बढ़ती चली गई। अंत में जो भी इनके पतन का कारण बनी। अगला नंबर है समुचित नियंत्रण के अभाव में अनुशासन एवं मनोबल में कमी। सेनाओं में एक चीज़ है बेटा, जैसे हम आप लोग कोई कार्य करते हैं, हम आप लोग कोई कार्य करते हैं, अगर हम लोग मनोबल के साथ कार्य करते हैं तो उस कार्य को हम अच्छा कर लेते हैं। ठीक है, अब ये समझ लीजिए कि एक सैनिक जो कि मनोबल से युक्त हो और एक साधारण सैनिक हो, तो साधारण एक मनोबल से युक्त सैनिक साधारण तीन सैनिकों पर भारी पड़ता है। इसका अनुपात जो होता है मनोबल अनुपाते नॉन मनोबल या नॉन मनोबल अनुपाते मनोबल, एक अनुपाते तीन का अनुपात होता है। एक मनोबल युक्त सैनिक तीन पर जो है भारी पड़ेगा, ऐसा नेपोलियन ने कहा है। ठीक है बच्चों, तो अगर मनोबल में कमी आ गई, जिस सेना के मनोबल में कमी आ गई, समझ लीजिए उस सेना की लड़ने की क्षमता समाप्त हो गई, वो किसी लायक नहीं है। भारतीय सैनिक किस लिए जाने जाते हैं? भारतीय सैनिक अपने मनोबल के लिए जाने जाते हैं। बताइए, अभी कुछ दिन पहले देखिए वो क्या बोलते हैं, जिस एफ सोलह विमान, अमेरिकन एफ सोलह विमान के बदले जो है हमारे भारतीय जो है, हमारे भारतीय क्या बोलते हैं, अरे भारतीय प्रधानमंत्री जी राफेल विमान खरीद रहे थे, उन्हीं को हमारे यहाँ जो है देखिए वो क्या बोलते हैं, अरे बेटा याद नहीं आ रहा है नाम, उन्होंने मात्र आज के बहुत पहले के विमान मिग इक्कीस से उन्होंने एफ सोलह को गिरा दिया और स्वयं भी सुरक्षित रहे। ठीक है, अब बेटा वो पायलट का नाम हमें याद नहीं आ रहा है, आप लोगों को संभवतः याद होगा, जिन्होंने मिग इक्कीस को लड़ाकर पाकिस्तान के अमेरिकी विमान एफ सोलह लेटेस्ट विमान था उसको उन्होंने गिरा दिया। और जो कि आज के जो है पच्चीसों साल तीसों साल पहले का ये विमान है मिग इक्कीस, उड़ता ताबूत भी कहा जाता है इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसका मतलब ये है कि मनोबल युक्त सेना मनोबल विहीन सेना पर भारी पड़ती है। ठीक है, तो रोमन साम्राज्य में अनुशासन एवं मनोबल की कमी देखी गई। आगे देखिए, रोमन सेना में विभिन्न जातियों वर्गों के होने के कारण उसमें त्याग, देश प्रेम एवं पराक्रम की कमी होती चली गई, क्योंकि रोमन साम्राज्य बहुत विस्तृत था और संपूर्ण क्षेत्र से उसमें भर्ती किए किए गए सैनिक होते थे। तो संपूर्ण क्षेत्र के सैनिक जो हो केवल अपने क्षेत्र के प्रति ही जो है उनके अंदर प्रेम था, ना कि संपूर्ण राष्ट्र के प्रति। तो यही स्थिति हुई जो है उनमें त्याग और देश प्रेम की पराक्रम की कमी आती चली गई। जब मनोबल ही गिर गया तो पराक्रम में कमी आना स्वाभाविक है। अगला नंबर है रोमन साम्राज्य के पड़ोसी राज्य जो हैं, इन्होंने जो पड़ोसी राज्य हैं जिनको इन पे खतरा था या जिन राज्यों पे इन्होंने अधिकार कर रखा था, तो वहाँ के जो सैनिक थे उन्होंने गुरिल्ला समरतंत्र अपनाना शुरू कर दिया। गुरिल्ला समरतंत्र का मतलब छापामार युद्ध, जिसके जन्मदाता शिवाजी को माना जाता है भारत में। ठीक है, गुरिल्ला या समरतंत्र या छापामार युद्ध कला के जन्मदाता हैं शिवाजी। इसमें क्या होता है, मारो और भागो सिद्धांत पर आधारित, जिसमें प्रमुख रूप से गति को ही महत्वपूर्ण माना जाता है। गति जो है इनके लिए महत्वपूर्ण स्थान रखती है, क्योंकि मारने के बाद भागना अनिवार्य है, क्योंकि छोटे-छोटे सैनिक टुकड़ियों द्वारा आक्रमण होता है बड़ी सैनिकों पर, बड़े सेनाओं पर, और बड़े सेनाओं की अगर चपेट में ये आ गए तो इनको पीस कर रख देंगे। इसलिए मारने के बाद इनको भागना जरूरी है, वो भी इनकी गति इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि इनको शत्रु पकड़ ना पाए। तो गुरिल्ला समर तंत्र यही है जो आप लोग फर्स्ट पेपर में अगर आप लोग पढ़ाएंगे आपको तो उसमें आपको बताएंगे। तो वह गुरिल्ला का मतलब यही समझ लीजिए, जिस प्रकार एक गुरिल्ला एक बंदर होता है ना, जो हम लोगों के पूर्वजों की श्रेणी में आता है गुरिल्ला, कितना फुर्त होता है, ताकतवर भी होता है, तो ऐसे होता है एक गुरिल्ला सैनिक दस सैनिकों से लड़ने का जज्बा रखता है। ये मानता है कि एक अनुपाते दस बराबर, अरे वो दस बराबर एक गुरिल्ला सैनिक। चाल ढाल हर तरह से, मनोबल, चालबाजी, आश्चर्यचकित करना, मारो और भागो, पूर्व में फोर करो, पश्चिम में आक्रमण, ये इनका प्रमुख सिद्धांत होता था। ठीक है बच्चों, चलो अब ये चैप्टर समाप्त हुआ आपका, बाकी फिर आगे। ठीक।